2 best my god on 24 ۶ तो वियू अगर आज मैं आपको बहुत ज्यादा वर्मुदा लेटे अर डit सबसे पहले बात काते नौल से स्टार कर देते हैं सब से पहले बात करते हैं नौल चैनी स्वाट के मतलग बात करते हैं सम्शंग के smartphone की तो अगर आपका विर्ड फिस थार थार पच्छिस थार से अगर आपका विर्ड कम मैं तो इस प्राइज डीन में यार्ड दू स्मार्टफून रखे हैं सैंसंग की और से मैं बात कर रहा हूं सैंसें गलैक्सी M51 की एंड मैं बात कर रहा हूं Samsung Galaxy F6C2 की यह दोनों स्मार्टफून बहुत ही ज़्यादा सही है लेकिन अगर डिजाइन लुक या colors wise देखा जाए तो Samsung Galaxy M51 का design color look को वगरा जादा सही है as comparison किया जाए है Samsung Galaxy F6C2 से ठीक है इन में processor दोनों में आपको तगड़ा देखने को मिल जाता है बैंटरी लाफ आपको 7000 मेंच की दोनों में मिल जाएगी मतलब आपके दू दिन तो नॉर्म निकल जाएंगे सौरी जितनी भी आपने हाड़कोर गेमिंग करने मुल्टी टास्किंग करने कुछ भी करना जाता है आप नॉर्मली ईजली कर सकते हो कैमरा क्वाल्टी दूनों की अपर देखने को मिल जाते है एंड ये पच्छी से नीचे दोनों स्मार्टफून देखने को मिल जाते है तो आप देख लेना अगर है अगर आपको सबस्टी टू से लगता है भी आप उसके जा सकते हैं अगसेगलाया का सबस्क्राइब ये अगर सबस्टीं टूर्ट योडदी कि तो शाइन ये टूर्ट येखने 151 का ज्यादा अपर आपको देखनी को मिल जाता है तो वह अगर आपको ले शार से कमें आपको 770 ऑ listening मैंने दो स्मार्टफून रख्याह sì कि जो भी आपना जाते हो आप ले सकते हो मैंस मैं बात करूं अगर मैं इन दोनों स्मार्टफून की बात करूँ दोनों मैं आपको 120 रिफ्रेशर के साथ डिस्प्ले देखने को मिलता है लेकिन जो रेडमी नो टैन प्रो मैक्स है वो आपको 5G नहीं देखने को मिलता है इस चीज को आप ध्यान में रखना प्रसाइसर दोनों में तगडा साथ मिल जाता है स्नापड़कन की आपको प्रसाइसर देखने को मिल लगा है दोनों ही एट नैनो मिटर टेक्नोलीजी के साथ बेस्ट जाधा डिफ्रेंस नहीं देखने को मिलेगा अगर आपने हार्ड़कॉर गेमिंग करनी है आप इसली नार्वी दोनों स्मार्टफून प्रेकर सकते हैं कैमरा क्वाल्टी दूनों की बहुत ही जधा पर है कौर कैमरा सैट अप दोनों में देखने को मिल जाता है लेकिन वेटमिन दो टैन प्रो मैक्स जो है वो डॉस्ट प्रूफ है उसमें आपको आइपी फिफ्टी थी रेटिंग देखने को मिल जाते है लेकिन रेटमी नोट टैन प्रो मैक्स है वह आपको फाइव जी तो नहीं देखने को मिल जाते है तो उसकी कुछ अपनी खास है एंड अपनी खास है मतलों फाइव जी स्मार्टफून चाहिए तो अपके लिए पर बैस्ट दिल हो सकता है अगर आपको फाइव जी से फरक बहुत ही ज्यादा अपर है तो आप देख लिए ना लिंक दोनों के दिए हूं है जो भी आपको डिजाइन लुक वाज अच्छा लगता है आप उसके और जा सकते हो आगे बात करते हैं नमबो थ्री की नमबो थ्री की बात करो यह नमबो थ्री पर रखे है मैंने रियल्मी से आते हैं अंडर 24,000 आपको नामनी देखने को मिल जाएंगे मैं बात करना हूं रियल्मी एक सेवन की एड में बात करना हो आपको फ्रॉंट के साथ देखने को मिलता है तो भी अगर आपने हाड़कोर गीमिंग करनी है आप इजली नॉमली कर सकते हैं आपको कॉर्ड कैमरा से अड़क दोनों स्मार्टफून में देखने को मिल जाता है प्लस आपको ठर्डी टू में अपक्सल की सेल्फी दोनों में देखने को मिलता है बैंटरी लाइफ फोट अउन एमस की अपर ही थोड़ी सी देखने को मिलेगी दोनों स्मार्टफून में तो ज्यादा डिफ्रेंस बगारा नहीं है ज्यादा डिफेंस यह देखने को मिलता है कि जो व्यल्मी एक्सस सेवन है वो आपको फाइप जी चामरा भी बहुत आदा सही है अगर आपको एक न्या फून चाहिए और से एंड फावजी स्मार्ट फून चाहिए अमले डिस्प्ले चाहिए तो आपके लिए बैस्त दिली लोगता है रियल मी एकसस्ट आप इस स्मार्ट फून के और जा सकते हो जा फिर अगर आप रियल मी आपको एक कैमरे के अकॉर्डिंग लाइक स्मार्टफून चाहिए व्लॉगिंग करना जाते हो यूट्यूब विडिस करना जाते हो रिल्स बनाने है टिक टॉक बनाने है अच्छी फोटो लेनी है तो आप सबी के लिए परफेक्ट डील हो सकता है वी वो वी टुटी तो आप आप इस स्मार्टफून के और जा सकते हो स्लिम एंड स्टालिस डिजान तो मिल जाता है प्लस इसके कलर वगर आप बहुत ही ज्यादा प्यारे देखने को मिलता है रेंबू शेर में एक आपको कलर देखने को मिलगा अगर आप लेना जाते है तो बहुत देखने को मिलता है Vivo V20 आपके लिए perfect deal हो सकता है आगे बात करते है number one number one की बात करो number one पर यार मैंने फिर से रखे हैं दो स्मार्टफून अगर आपको different design चाहिए color भी आपको matter करते हैं उसके साथ साथ आपको flagship processor चाहिए hardware gaming करनी है high setting पर gaming करनी है multitasking करनी है camera भी अच्छा चाहिए design local गारा भी अपर चाहिए आपके लिए ये दोनों स्मार्टफून भी बहुत ही ज़्यादा सही होने वाले हैं मैं बात करूँ IQS 003 की end मैं बात करूँ LG G8X की ये दोनों स्मार्टफून आपको बहुत ही ज़्यादा सही लगने वाले है मतलो आपको पसंद आएंगे ये या अगर आपका बज़ड 25,000 है तो सबसे पहले बात करते है IQS 003 की स्मार्टफून की बात कुरूं सबसे पहले आपको 5G स्मार्टफून बेल जाता Super AMOLED HDR 10 Plus देखने को मिलेगे डिस्ब्ले जुकी ग्रीला ग्लास 6 की प्रोड़क्शन के साथ देखने को मिलते है फ्लैक्शिप परस हैसर मिल जागा जो की 7शन टिकनोलजी के साथ बेज़ तीन कलर्श में ये स्मार्टफून आथा आपको 25,000 के बजने में देखने को मिल जाता है, फून जो वो 360 डिग्री पूरा उपर हो जाता है, सेल्फी बगारा बहुत ही ज़्यादा अपर है, अगर आप सेल्फी लेने के ज़्यादा शुक्यून हो आपके लिए तो पोफेक्ट डील होने वाली है, स्नैप्रेगन 855 प् होता है, आपको IP68 water and dust resistant rating भी मिल जाती है, मतलब waterproof smartphone है यार ये, तो मतलब यार इतने price नहीं, मतलब 25,000 के बजट वेंच में आपको waterproof smartphone मिल जाना, IP68 rating मिल जाना, dual display मिल जाना, अच्छी selfie अच्छा processor, तगड़ा processor मिल जाना, वो जी सच में matter करती है, तो भाई अगर आपको gaming के लिए चाहिए, selfie के लिए चाहिए, video recording के लिए चाहिए, प्लस भाई अगर आपको waterproof smartphone चाहिए, LG G8X आपके लिए perfect deal हो सकता है, buying link में description box में दिया हूँ, अगर आपने purchase करना है, आप purchase भी कर सकते हो, 25,000 के budget range में, तो यार अभी मैंने आपको इतने smartphone बता दिये, Samsung के smartphone भी बता अगर आपके लिए चाहिए, अगर आपने deeply को भी चाहँट करना है, स्पैसिफिकेशन पढ़ना चाते हो, आप पड़ सकते हो, अभी यार मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है, खरत हम, अगर आपके मिलट बेच लिए यार वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, शेर करना, भी दोस्तों को भी दोस्तों को बेदाना, अटको भी कहा देन के चान्क को दे सब्स्क्राइब वीडियो को रदे लाइक, और इस्टाग्राम पे को लिए फोलो लिंक व करा आए यारा आप उडिसकेशन लिए खिवीडियो में जाग स्वोचाओ और नामी वीलते झाल झाल